नमस्कार dear students, welcome to my YouTube channel Yes400Plus। मैं संजय मोहन भटनागर और मैं आपके साथ बात करता हूं CivilServices Mains में Mathematics की। और आज की इस क्लास में बेसिकली जो मैं क्लासेस ले रहा हूं वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में है, उनका सोल्यूशन है, कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है CivilServices Mains के Mathematics के पेपर का। ओके, तो आज का हमारा ये पांचवा वीडियो है और इस वीडियो में हम 2020 और 2019 के CivilServices Mains में जो पेपर्स आए हैं उसमें AnalyticalGeometry को देखेंगे। AnalyticalGeometry के क्वेश्चंस पर हमारा ये पहला वीडियो है, ओवरऑल पांचवा वीडियो है। और अपनी एक बात को मैं रिट्रेट करता हूं कि Mains में Mathematics ही एकमात्र ऐसा ऑप्शनल है जो आपको 400 प्लस सक्सेसफुली अटेम्प्ट करने का पोटेंशियल देता है और इस प्रकार आपका सिलेक्शन, फाइनल सिलेक्शन और बहुत अच्छी रैंक आपको इंश्योर करता है। तो डियर स्टूडेंट्स, इसके साथ अब शुरू करते हैं हम आज की क्लास। तो आज की इस क्लास में हमारे पास 9 क्वेश्चन हैं AnalyticalGeometry के 2020 और 2019 के। Okay, so let us start. So now let us see this first question of 2020। AnalyticalGeometry का पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1E, 10 marks का क्वेश्चन है। Find the equations of the tangent plane to the ellipsoid which passes through the line. Obviously इस लाइन से पास होने वाला Plane है वो हर हालत में ऐसे लिखा जा सकता है, some constant d, correct. Suppose this is the required plane. अब हमको कंडीशन ऑफ टेंजेंसी निकालनी है ऑफ कोर्स। तो इसमें मैंने एक काम किया है जो मैंने पहले भी कई वीडियो में बोला है AnalyticalGeometry से, जब हम 3D geometry की बात करते हैं, कि आपको 2D geometry से चीज़ों को मैप करना चाहिए 3D geometry में। मैं आपको एक उदाहरण इसी में दे रहा हूं कि फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एलिप्स है 2D geometry में, x square upon a square plus y square upon b square equal to 1। तो condition of tangency for a line, ये एक लाइन दी गई है L x plus m y equal to p। इसके लिए ये जो लाइन है इस एलिप्स की टेंजेंट है, इसके लिए कंडीशन है a square l square plus b square m square equal to p square. मेरे ख्याल से आप सबको ध्यान होगी ये कंडीशन है ना। अब इसी कंडीशन को मैं Ellipsoid के लिए एक्सटेंड करता हूं। तो Ellipsoid अगर मेरे पास ये है और ये Plane है और ये Plane इस Ellipsoid का ये टेंजेंट Plane है, तब कंडीशन ये है। तो अब आप ये देखिए कि ये वाली जो कंडीशन थी a square l square plus b square m square equal to p square, ये एक्सटेंड हुई है 3D के मामले में a square l square plus b square m square plus c square n square equal to p square. The point is very clear. अब ये वाला Plane हमने अभी दो स्लाइड पहले बनाया था, करेक्ट।
तो अब इसके आगे मैंने इसको टाइप कर रखा है तो मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ। अब ये देखिए आप कि सबसे पहले हमने ये जो हमारा जो Ellipsoid है, ये जो Ellipsoid हमको दिया था, इसको हमने स्टैंडर्ड फॉर्म में रखा, इस फॉर्म में, ये हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म है। तो जब हमने इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में रखा तो ऑब्वियसली ये इस तरह से लिखा जा सकता है, करेक्ट। और ये फॉर्मूले का जो बेस है वो ये Ellipsoid है, करेक्ट। तो मैंने इसको इस फॉर्म में रख लिया। Obviously a square is equal to 27/2, b square is equal to 27/6, c square is equal to 27/3, और उनको मैं यहां प्लेस करूंगा, ठीक। और L, M और N मेरे और P obviously ये मेरे को मालूम है। क्यों मालूम है? इसलिए मालूम है कि अभी 3-4 स्लाइड पहले मैंने ये Plane बनाया था, करेक्ट। तो ऑब्वियसली इसको सिंप्लीफाई करके ये Plane बन गया। तो मेरे पास, तो जब हम कंपेयर करते हैं तो L बराबर ऑब्वियसली 1 प्लस d, M बराबर माइनस में 1 प्लस d, ये रहा, ठीक है ना, और C बराबर 2 माइनस d और P बराबर 9, करेक्ट। और अब हमको A square, B square, C square भी मालूम है, L, M और N की वैल्यू भी मालूम है, इनको हम यहाँ प्लेस करेंगे और ऑब्वियसली इससे हमको D की वैल्यू मिलेगी, that's all. तो इसको मैंने यहाँ प्लेस कर दिया और अब तो बहुत सिंपल है, ये 27 27 यहाँ भी है, 27 यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी, तो मैंने इसको कॉमन निकाल लिया। एंड ऑब्वियसली जो मेरा जो एलसीएम आया, ये बहुत छोटी चीज़ है हालांकि मैं, तो ऑब्वियसली 6 is the LCM, तो 27 कॉमन निकला, 3 एंड 3 6 18, तो ये 18 हो गया। बाकी तो सिंपल कैलकुलेशन है, okay. Then 6d square equal to 6 and d is equal to obviously plus minus 1। ये Plane था हमारे पास, तो हमने d को एक बार प्लस 1 रखा, एक बार माइनस 1 रखा, तो हमको जो जब हम d को प्लस 1 रखते हैं तो हमको Plane मिलता है ये, और जब हम d को माइनस 1 रखते हैं तो हमको Plane मिलता है ये। तो answer, these are the answers, है ना, okay. So this is our second question of the class. 2020 का क्वेश्चन है CivilServices Mains का, और क्वेश्चन नंबर 2C है, 15 मार्क्स का क्वेश्चन है। Find the equation of the cylinder whose generators are parallel to these generators are parallel to the line x upon 1 equal to y upon minus 2 equal to z upon 3 and whose guiding curve is this. Obviously this is a circle, तो ये सर्किल है, ये वाला या ये वाला एक ही बात है, ऑन the plane, इस Plane पर, ठीक। तो इस लाइन के पैरेलल कोई भी लाइन होगी, obviously x minus a upon 1 equal to y minus b upon minus 2 equal to z minus c upon 3, simple.
अब ये जो लाइन है, अब इस लाइन की बात हो रही है क्योंकि इसके पैरेलल है, तो ऑब्वियसली ये लाइन काटती है इस गाइडिंग कर्व को। इस इंटरसेक्शन के कारण मैं z equal to 2 minus c upon 3 लिख सकता हूँ। This z को मैंने 2 लिख दिया, तो this point this is 2 minus c upon 3, this is x minus a upon 1, this is y minus b upon 2. So this gives me x बराबर a plus 2 minus c upon 3 and y is equal to b minus 2 into 2 minus c upon 3. Simple. अब ऑब्वियसली x और y के ये जो कोऑर्डिनेट्स हैं ये इसको सेटिस्फाई करेंगे इसके कारण, है ना। तो इसको मैं इसमें प्लेस कर देता हूँ। Simple and easy question. So this is 3a plus 2 minus c whole square plus 3b minus 4 plus 2c up whole square equal to 36. Simple, क्योंकि इन दोनों के नीचे 9 आया था, 9 आया था, इस 3 का स्क्वायर होने के कारण 4 यहाँ है तो 9 4 36। Okay, so this is okay okay, और इसका स्क्वायर हुआ, सिंपल, ओके, ठीक। So this becomes 9a square plus 9b square plus 5c square minus 6ac plus 12bc plus 12a minus 24b minus 20c and minus 16, very simple. 16 और 4 20 and 36 minus minus, okay, so this is 0. So the question is complete. चूंकि हमें इसे जनरलाइज कर देना है ABC को, जनरलाइज करने पर जो हमको जो रिजल्ट मिला वो है, so the result is 9x square plus 9y square plus 5z square minus 6xz plus 12yz plus 12x minus 24y minus 20z minus 16। Okay, आसान क्वेश्चन था। Okay, so this is our third question from Analytical Geometry of the question paper of 2020 और ये क्वेश्चन नंबर 3C है, 15 मार्क्स का क्वेश्चन है। If the straight line represents one of the set of three mutually perpendicular generators of this cone, then find the equation of the other two generators. आसान क्वेश्चन है वैसे ये। इसका पहले फिगर देख लीजिए। सो ये जो है तीन जनरेटर्स हैं, ये आपको इसमें थोड़ा सा ज़रा इसको विजुलाइज करना पड़ेगा। एक, दो और ये तीसरा, और ये तीनों आपस में परपेंडिकुलर हैं। तो अगर इस लाइन के परपेंडिकुलर दो लाइन हैं तो मैं उनका जो डायरेक्शन रेशियोज हैं वो ABC मान लेता हूँ, है ना। तो और ऑब्वियसली वो तीनों ओरिजिन से पास करेंगे, ठीक। तो इस लाइन के परपेंडिकुलर लाइन जो ओरिजिन से पास करती है वो हुई x upon ए बराबर y upon b बराबर z upon c, where a b c are the direction ratios, correct. Okay, अब चूंकि ये लाइन और ये लाइन आपस में परपेंडिकुलर हैं, इसलिए हर हालत में a plus 2b plus 3c is equal to 0, correct. Okay, second चीज ये है कि चूंकि ये जनरेटर है इस cone का, इसलिए ये जो लाइन है ये लाइन ऑब्वियसली इस पर लाई करेगी, इसलिए ये इसको सेटिस्फाई करेगी, करेक्ट। तो इसलिए अगर मैं इसको सम r मान लूं तो x बराबर obviously a r, y equal to b r, z equal to c r, और मैंने जो बोला ये जो कोऑर्डिनेट्स मिले ऑब्वियसली ये इस cone पर होंगे। तो ये हो गया 5bc r square minus 8 8ca r square minus 3ab r square equal to 0. So that gives me 5bc minus 8ca minus 3ab equal to 0. Now from here I have a is equal to minus में 2b plus 3c. So I shall replace a with this thing in this equation. So I have 5bc minus 8c minus minus plus 2b plus 3c minus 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 plus 3a, a is 2b plus 3c and it is obviously b, so it is 0, and so finally this becomes 5bc plus 16bc plus 24c square plus 6b square plus 9bc equal to 0. Okay, और ये हो गया, सिंप्लीफाई करके मुझको मिल जाएगा 6b square plus 30bc 24c square, and that gives me b square plus 5bc plus 4c square, and that finally gives me b plus c into b plus 4c equal to 0. So I get b equal to minus c और b equal to minus 4c. अब हमको यहाँ ये ज़रूर ध्यान रखना है पिछली स्लाइड से कि हमारे पास a plus 2b plus 3c is equal to 0 है। तो since b equal to minus 4c, so it is a minus 8c plus 3c equal to 0 means a equal to 5c. Okay, so इस कॉम्बिनेशन से हुआ मेरे पास a upon 5 equal to obviously c, hence it is b upon minus 4, correct? And from here I have a minus 2c plus 3c equal to 0 means a equal to minus c, और इस कॉम्बिनेशन से मेरे पास है a upon minus 1 equal to c upon 1 equal to b upon minus 1, correct? या a upon 1 equal to b upon 1 equal to c upon minus 1। तो एक रिलेशन मेरे पास ये है और दूसरा रिलेशन मेरे पास ये है। तो मुझे ABC obviously मुझे किस में प्लेस करना है, ABC मुझे इसमें प्लेस करना है, x upon a बराबर y upon b बराबर z upon c, इसमें प्लेस करना है, करेक्ट। तो मेरे सामने जो दो स्ट्रेट लाइन, दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर लाइन, ऑब्वियसली इसके म्यूचुअली परपेंडिकुलर लाइन और आपस में भी जो दो लाइन मिली, आपस में कैसे मिली वो तो बहुत सिंपल है। क्यों, पहले आपस में देख लेते हैं कि 5 गुणा 1 इक्वल टू 5, ये 5 और ये 1, -4 गुणा 1 -4 और 1 गुणा -1 -1, सो it is 0। अर्थात ये dRs और ये dRs जिन लाइंस के हैं वो आपस में परपेंडिकुलर हैं। ओके, और अब दो लाइन बना लेते हैं। सो दो लाइन है हमारे पास, तो इन दो से जो लाइन है जो मेरे को dRs मिले हैं, दो सेट ऑफ dRs मिले हैं। So it is x upon 1 equal to y upon 1 equal to z upon -1 number 1। और जो दूसरी लाइन मिली है, जो दूसरा म्यूचुअली परपेंडिकुलर जनरेटर मिला है, it is x upon 5 equal to y upon -4 equal to z upon 1। तो it is equation of the other two mutually perpendicular generators. Okay, now let us see the next question. Okay, so this is fourth B question from the year 2020. 15 marks का क्वेश्चन है। Find the locus of the point of intersection of the perpendicular generators of the hyperbolic paraboloid this this this. तो पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं और फिर इसको सॉल्व करते हैं। आशय ये है कि अगर ये मेरे पास एक हाइपरबोलिक पैराबोलाइड है, लेकिन अब ये जनरेटर्स मैं यहाँ दिखा नहीं सकता Plane पर, चूंकि ये 3D figure है, तो मैं एक सिंपल पैराबोला आपके सामने बनाता हूँ और इस पर मैं इस पॉइंट से, एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, करेक्ट। और ये जो एक्सटर्नल पॉइंट है ये है सपोज x1 y1, ठीक। और ऑब्वियसली जो पैराबोला है it is a conic, और इस conic की जो भी इक्वेशन है, इसकी जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है मेरे ख्याल से आप सब जानते हैं। मैं इनफैक्ट पहले 2D geometry इसलिए ले रहा हूं कि इससे मैं आपको इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन क्या पूछा गया है, लिंक करना चाह रहा हूं। तो conic की इक्वेशन में लिखता हूं, तो conic की इक्वेशन है x square plus y square plus 2hxy plus 2gx plus 2fy plus c equal to 0। General equation है conic की। ओके, क्वेश्चन ये कहता है कि अगर ये एंगल 90 डिग्री है, अगर ये टेंजेंट 90 डिग्री है दोनों आपस में, तो इस पॉइंट का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है दोनों परपेंडिकुलर टेंजेंट्स का, उसका लोकस क्या होगा। This is the question, got it. अब पहले इस चीज को 2D geometry में समझते हैं और फिर उसको एक्सटेंड करेंगे 3D geometry में। तो अगर मेरे पास जो मैंने अभी आपको बताया एक एक्सटर्नल पॉइंट से इस conic पर, ये S एक conic है, अगर एक पेयर ऑफ टेंजेंट्स खींचा जाता है तो उसकी joint equation SS1 equal to T square से दी जाती है।
जहां पर S1 का मतलब ये है कि आपने xy को रिप्लेस कर दिया है पॉइंट x1 y1 से। So this is S1 and T is the equation of tangent. Simple. So tangent की इक्वेशन होती है ax x1, यानी कि x square में से एक x को हमने x1 बनाया। सिमिलरली h के साथ यहाँ पर 2xy है, तो 2xy में हमने एक xy को xy1 लिखा और दूसरे को x1y लिखा। इसी तरह से y square को हमने y into y लिखा और एक y को y1 किया। And I mean very simple, g into 2x है ये, 2x को हमने x plus x1 लिखा। सिमिलरली 2y को y plus y1 लिखा, c as such. Okay, तो ss1 equal to t square is the equation. अब इसी इक्वेशन को मैं एक्सटेंड करूंगा यहां के लिए। तो यहां पर मेरे पास s ये है, ऑब्वियसली जो गिवन कॉनिकॉइड है वो ये है, तो इसमें भी joint equation of pair of tangents, obviously जो टेंजेंट्स हैं वो जनरेटर्स हैं, तो पेयर ऑफ टेंजेंट्स इस इक्वेशन के द्वारा दी जाती हैं। सेम जहां पर S1 की वैल्यू ये है, बिल्कुल ये इससे मैप कर रही है इस वाले से, okay, and T is this thing. और चूंकि यहाँ पर 2z लिखा हुआ है तो 2z shall be replaced by z plus z1, okay, और ट्रांसपोज कर लिया इसको। So ss1 equal to t square. अब इसको सॉल्व करना is very simple question. एकमात्र चीज जो ये है जो क्वेश्चन में पूछी गई है परपेंडिकुलर जनरेटर, तो परपेंडिकुलरिटी की कंडीशन हम लोग डाल देंगे कि अगर दो टेंजेंट्स परपेंडिकुलर हों तो उसकी क्या कंडीशन होती है वो डाल देंगे। और x1 और y1 और z1 जो हमने ये एक्सटर्नल पॉइंट लिया है इसको हम जनरलाइज कर देंगे and we will get the answer. तो ये स्ट्रेटेजी है। तो चलिए अब मैं इसको सॉल्व करता हूँ। So we have to work out ss1 equal to t square, और ये हो गया, ओके ओके, ये तो हो गया हमारा s, और s1 हो गया हमारा x1 upon a square minus y1 upon b square minus 2z1 equal to t square. तो ये हो गया हमारा xx1 upon a square minus yy1 upon b square and minus जो 2z को हम ऑब्वियसली z plus z1 लिखेंगे एंड स्क्वायर, करेक्ट। अब इसको पूरे को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, इस पूरे को आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि in case of hyperbolic paraboloid obviously there shall be three mutually perpendicular tangents या जनरेटर्स, करेक्ट। यहां 3 होंगी क्योंकि हम यहाँ सॉलिड ज्योमेट्री की बात कर रहे हैं, ठीक है। ऑब्वियसली conic में 2 होंगी, अभी पिछली स्लाइड पर जो हमने देखा। अब अगर ये 3 म्यूचुअली परपेंडिकुलर टेंजेंट्स हैं तब इस इक्वेशन में the sum of coefficients of sum of x square, y square and z square in this equation shall be 0। तो मैं बिना इसको मैं पूरा सॉल्व नहीं करता, मैं सिर्फ x square, y square और z square के जो कोफिशिएंट्स हैं उनका सम में 0 कर देता हूं। ओके, तो ये हो गया, ये तो हुआ यहां से इसका जो कोफिशिएंट है वो ये पूरा ब्रैकेट में जो लिखा हुआ है ये पूरा इसका कोफिशिएंट हुआ divided by a square. Okay, simple. इसी तरह से सिंपल ये इस केस में हुआ। ओके, इसके अलावा एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हमको यहां से भी मिलेगा क्योंकि हम स्क्वायर कर रहे हैं इस पूरे ब्रैकेट को। अब एक्स स्क्वायर चूंकि यहां से भी हमको मिलेगा क्योंकि ये पूरा स्क्वायर किया जा रहा है, तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहां से भी मिलेगा, वाई स्क्वायर का भी मिलेगा और जेड स्क्वायर का तो कोफिशिएंट मिलेगा ही मिलेगा। तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पर है x1 square upon a raise to power 4, तो उसको मैं माइनस कर दूंगा इधर ट्रांसपोज करके। सिमिलरली ओके, और z square का कोफिशिएंट 1 होगा तो वो ट्रांसपोज होकर -1 होगा। अब इसको सिंप्लीफाई करना है और चूंकि हम लोकस निकाल रहे हैं इसलिए हम x1 y1 z1 को हम जनरलाइज कर देंगे and shall replace them with x y z respectively. Okay, so that's the way we are going to complete it. Okay, तो so this is x1 square upon a raise to power 4, मतलब मैं इसको सिंप्लीफाई यहां कर रहा हूं, है ना। ओके, Okay, simple है वैसे। Minus x1 square upon a raise to power 4 minus y1 square upon b raise to power 4 minus 1 equal to 0। Okay, इससे ये कटता है और इससे ये कटता है, सिंपल। और हमारे पास ये हो जाता है minus 2z1 upon a square minus x1 square upon a square b square plus 2z1 upon b square minus y1 square upon b raise to power 4 minus 1 equal to 0। और इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं by minus a square b square and then I get the answer. So this is plus y1 square plus a square b square equal to 0 and this is x1 square plus y1 square minus 2a square minus b square z1 plus a square b square 0 बराबर 0। और मैं अब इसको जनरलाइज कर देता हूँ, लोकस निकालना है, simple. Okay, let's take now the next question. Okay, so this is a question from 2019, 1E question है पेपर का और हमारी क्लास का पांचवा क्वेश्चन है, 10 मार्क्स का क्वेश्चन है। क्वेश्चन सरल है, दो लाइंस दी गई हैं, ये शो करना है कि वो दोनों एक दूसरे को काटती हैं। ये दो लाइंस हैं, ये शो करना है ये दोनों एक दूसरे को काटती हैं, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है और इस Plane यानी कि जिस Plane पर मैं लिख रहा हूं इस Plane की हमको इक्वेशन निकालनी है जो Plane इनको कंटेन कर रहा है। तो मैंने इन दो इक्वेशन को टाइप कर दिया है और any point on this line shall be given by -3r minus 1, 2r plus 3 and r minus 2. Simple.
और इसी तरह से यहाँ पर अगर ये बराबर s के हो तो s minus 3s plus 7 and 2s minus 7, तो ये पॉइंट इस लाइन पर होगा for the various values of s। तो अगर ये पॉइंट सपोज हमारा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है तो r और s की किसी कंपैटिबल वैल्यू के लिए ये बराबर इसके होगा, ये बराबर इसके होगा और ये बराबर इसके होगा, है ना। तो हम पहले दो कोऑर्डिनेट्स को देखेंगे तो हम x दोनों के लिए x coordinate और y coordinate को बराबर कर देंगे और बाद में हम z coordinate को उससे मैच कराएंगे। अगर z coordinate भी r और s की इस तरह से प्राप्त वैल्यू से मैच हो जाता है, बराबर मिलती हैं हमको दोनों तरफ वैल्यू, इसका मतलब ये पॉइंट लाइन पर है। अदरवाइज इसका मतलब ये हमारा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है जिसके ये कोऑर्डिनेट्स हैं, ये या ये। अदरवाइज अगर ये z coordinate match नहीं करता है r और s की इस तरह से प्राप्त वैल्यू से, इसका मतलब ये दोनों लाइंस स्क्यू लाइंस हैं। तो ओके, तो इसको शुरू करते हैं। So it is -3r minus 1 equal to s and 2r plus 3 equal to -3s plus 7। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिख लेते हैं। So it is s plus 3r equal to -1 and it is 3s plus 2r equal to 4। Okay, पहली इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई कर देता हूं। ओके, और सेकंड इक्वेशन को फर्स्ट में से माइनस कर देता हूं तो ये कैंसिल हो गया, तो 7r equal to -7, r बराबर -1। और जब r बराबर -1 मैं यहाँ यहाँ या यहाँ कहीं भी रख सकता हूँ इसको, तो मैंने r बराबर -1 रखा तो मेरे को मिलता है s बराबर 3 minus 1 equal to 2, correct. अब z coordinate देख लेते हैं। R minus 2 is equal to -1 minus 2 equal to -3 and 2s minus 7 equal to 4 minus 7 equal to -3, both are equal। इसका मतलब ये है कि हमको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिल गया है और ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है हमारा -3r minus 1 means 3 minus 1 2, 2r plus 3 means 3 minus 2 it is 1। यहाँ से भी देख सकते हैं -3s plus 7 means 6 minus 6 plus 7 1, बिल्कुल ठीक है। एंड z coordinate is अभी हमको मिला है -3।
तो ये हमारा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी आ गया। दो चीजें हमने प्रूव कर दी, ये शो कर दिया, ठीक है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी मिल गया, और अब इक्वेशन निकालनी है उस Plane की जिसमें ये दोनों लाइंस कंटेन्ड है। ऑब्वियसली अगर ये इस Plane पे कंटेन्ड है तो इसके जो नॉर्मल के डीआरस होंगे, यानी कि direction ratios of normal to the plane containing these two lines are A, B, C. Obviously normal plane के परपेंडिकुलर है तो नॉर्मल इस लाइन के भी परपेंडिकुलर है और इस लाइन के भी परपेंडिकुलर है, इसलिए परपेंडिकुलरिटी की कंडीशन के कारण -3a plus 2b plus c equal to 0 and it is a minus 3b plus 2c equal to 0. So this gives me a upon 4 plus 3 equal to minus b upon minus 6 minus 1, c upon 9 minus 2. This gives me a upon 7 बराबर b upon 7 बराबर c upon 7 means a बराबर 1। Okay, तो ऑब्वियसली चूंकि ये लाइन Plane पर है इसलिए Plane की इक्वेशन हुई पॉइंट -1, 3 और -2 के साथ। The required equation of the plane is, so this is a into x plus 1 plus b into y minus 3 plus c into z plus 2 equal to 0, but a b c इन तीनों की वैल्यू एक है, तो आंसर हुआ हमारा x plus 1 plus y minus 3 plus z plus 2 equal to 0. So this is x plus y plus z equal to 0. Okay, चलिए नेक्स्ट। अच्छा, इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो, मैंने करा नहीं। आप ऐसे भी कर सकते हैं कि आप इसका एक डिटर्मिनेंट बना सकते हैं, x plus 1 y minus 3, एक ही बात है वो, z plus 2, ये पहली रो हो गई और दूसरी रो में इसके डी इस लाइन के DRs -3 2 1 और तीसरी रो में इसके DRs, तो एक ही बात है, इससे भी आपको वही आंसर मिलेगा। जब आप इस डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड करेंगे तो आपको सेम आंसर मिलेगा। चलिए next question. So this is question number 2C1 from CivilServices 2019 और हमारी क्लास का छठा क्वेश्चन है ये, 10 मार्क्स का आसान क्वेश्चन है। The plane, this plane cuts the axis of coordinates in ABC. Find the equation of the circle circumscribing the triangle ABC. तो एक्चुअली ये कोई Plane है, okay, this is x axis, y axis, z axis, correct. अब इसको मैं हर हालत में इंटरसेप्ट फॉर्म में लिख सकता हूँ, y upon 6 plus z upon 4 equal to 1। Obviously this point, this is, I mean A, so this point is 12 0 0, this point is B, so this is 0 6 0, and this point is C, so this point is obviously 0 0 4। अब इन तीन पॉइंट से, ये जरा थोड़ा सा समझने की चीज है कि इन तीन पॉइंट से infinite number of circles pass कर सकते हैं। जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड कैसे। मैंने आपको इस क्लास में अनेक बार बोला है कि मैं जब सॉलिड ज्योमेट्री की बात करूंगा आपके साथ या 3D geometry की बात करूंगा तो मैं उसको 2D geometry से मैप करूंगा, है ना। तो आप इस फिगर को देखें, ये जो 2D geometry की फिगर, इसमें दो फिक्स पॉइंट है, करेक्ट, ए और बी, और इन दो पॉइंट से इनफाइनाइट नंबर ऑफ सर्कल्स निकल सकते हैं। The point is very clear. ये 2D geometry है इसलिए यहाँ पर दो पॉइंट्स हैं, ये 3D geometry है इसलिए यहाँ पर तीन पॉइंट्स हैं। मैं आपको एक उदाहरण और दे देता हूँ जिसमें 2D geometry में, जिसमें हम एक पॉइंट एक्स एक्सिस पर ले लेते हैं और दूसरा पॉइंट वाई एक्सिस पर ले लेते हैं, और इन दो पॉइंट से फिर से infinite number of points, infinite number of circles pass हो जाएंगे। Just see this thing. तो ये देखिए, यहाँ पर एक पॉइंट वाई एक्सिस पर है, ये पॉइंट एक्स एक्सिस पर है, और यहाँ से इन दो पॉइंट से इनफाइनाइट नंबर ऑफ सर्कल्स में पास करा दूंगा। तो सिमिलरली अगर हम अपने मूल सवाल पर आए तो इस सवाल में ऑब्वियसली हमको जो इक्वेशन होती है सर्किल की सॉलिड ज्योमेट्री में, तो उसमें दो पार्ट होते हैं। सॉलिड ज्योमेट्री में, 3D geometry में सर्किल की इक्वेशन में दो पार्ट होते हैं। देखिए 2D geometry में तो एक ही पार्ट होता है। अगर मैं 2D geometry की बात करूं तो 2D geometry में सर्किल की इक्वेशन होती है x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c equal to 0, है ना। लेकिन अगर हम 3D geometry के सॉलिड ज्योमेट्री की बात करें, यहाँ जो दो पार्ट्स हैं, सबसे पहले तो है आपका एक Sphere, ठीक है ना। तो ये हुआ x square plus y square plus z square plus 2ux plus 2vy plus 2wz plus d equal to 0, correct. एक तो हुआ Sphere और दूसरा हुआ एक Plane जो इस Sphere को काटता है, करेक्ट।
और तब हमको जब ये एक Plane काटता है Sphere को तब हमको एक सर्किल मिलता है, करेक्ट। तो Plane हमारे पास ऑलरेडी है, ये Plane. तो बेसिकली हमको Sphere वर्कआउट करना है, this is important. हमको इस क्वेश्चन में Sphere वर्कआउट करना है और मैं जस्ट रिपीटिंग my self कि इस Sphere में एक पैरामीटर हमारा Sphere की इक्वेशन में, इस इक्वेशन में वेरिएबल रहेगा, तो हम d को रखेंगे, ठीक। तो बाकी जो वैल्यूज होंगी u v w की, उनको भी हम d के टर्म्स में वर्कआउट कर लेंगे। तो d एक वेरिएबल है हमारा, जो एक पैरामीटर है हमारा जो अननोन रहेगा या वेरिएबल रहेगा, ठीक। चलिए शुरू करते हैं इसको सॉल्व करना। ये हमारी Sphere की इक्वेशन है एंड ऑब्वियसली ये Sphere जो पास कर रहा है, ये पास कर रहा है 12 0 0 0 6 0 0 0 4 इस पॉइंट से, इन तीन पॉइंट से पास कर रहा है, है ना। तो ये ऑब्वियसली इसको सेटिस्फाई करेंगे, correct. Then okay and finally okay, पहली इक्वेशन से 2u is equal to minus d minus 144 upon 12 पहली इक्वेशन से। दूसरी इक्वेशन से 2v is equal to minus में d minus 36 upon 6 and 2w is equal to minus में d minus 16 upon 4, correct. और 2u, 2v और 2w की वैल्यू मैं इसमें प्लेस कर दूंगा। माइनस 2u की value d minus 144 upon 12 x minus d minus 36 upon 6 y minus d minus 16 upon 4 z and plus d equal to 0। तो 12 से गुणा कर देते हैं। So it is 12x square plus 12y square plus 12z square minus d minus 144 into x minus d minus 36, दो से गुणा होगा y और यहाँ तीन से गुणा होगा Answer. तो d parameter जो है वो अननोन है, वो वेरिएबल है। तो d की वैल्यू जैसे जैसे चेंज होगी हमको डिफरेंट स्फीयर्स मिलते जाएंगे। ऑब्वियसली उन सबके सेंटर भी चेंज होंगे, क्योंकि जो सेंटर के कोऑर्डिनेट्स होते हैं -u -v -w, उसमें d उसका एक पार्ट है, इंटीग्रल पार्ट है। तो d change होगा तो ऑब्वियसली सेंटर के कोऑर्डिनेट्स और रेडियस दोनों चेंज होंगे। So the point is clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। So this is our seventh question of CivilServices 2019 और पेपर का सवाल है ये क्वेश्चन नंबर 2C2, 10 marks का क्वेश्चन है। आसान सवाल है। Prove that the plane z equal to 0 cuts the enveloping cone of the sphere. ये Sphere दिया गया है which has the vertex at 2 4 1 in a rectangular hyperbola. मैं जो अपनी क्लास में बार बार बोल रहा हूँ AnalyticalGeometry की क्लास में कि आपको 3D geometry जब आप करते हैं सॉलिड ज्योमेट्री, तो आपको उसे 2D geometry से कंपैटिबल, आपके सामने जो 3D figure है उसका जो कंपैटिबल 2D part है या 2D figure है उससे मैच करके आपको क्वेश्चंस करने चाहिए या समझने चाहिए, तो आपको बहुत आसानी होगी। अब मैं अगर इस क्वेश्चन को 2 डायमेंशनल ज्योमेट्री से मैप करूं तो ये मेरे सामने एक सर्किल है, यहाँ पर हमने Sphere की बात की है, ये हमारे सामने एक सर्किल है और ये पॉइंट है हमारा ये वाला। इसका हम एक 2 डायमेंशन में इसका एक इक्विवेलेंट कोऑर्डिनेट्स ले सकते हैं, लेकिन फॉर एग्जांपल ये मान लिया कि XY plane में है तो 2 4 हो गया, करेक्ट। तो ये अगर ये Sphere है तो ऑब्वियसली ये जो है हमारा ये एक एनवेलपिंग cone है। The point is very clear. लेकिन अगर हम इसको 2D geometry में देखें, जिसको हम 3D geometry में एक्सटेंड करेंगे, ऑब्वियसली हमारे सामने ये पेयर ऑफ टेंजेंट्स है, pair of tangents from an external point to this circle, correct. तो ऑब्वियसली जब हमको पेयर ऑफ टेंजेंट्स की जब हम बात करते हैं तो हमको मालूम है कि पेयर ऑफ टेंजेंट्स को 2D geometry में कैसे निकालते हैं और मोर और लेस सेम तरीका 3D geometry में लगाया जाता है। ओके, तो ये मैंने शुरुआती जो तो शुरू के किसी क्वेश्चन में था तो मैं उसको सिर्फ रिपीट कर रहा हूँ। तो अगर हमारे पास एक्सटर्नल पॉइंट कोई x1 y1 है, इस conic, ऑब्वियसली ये conic 2 डायमेंशनल ज्योमेट्री में है और इसमें पेयर ऑफ टेंजेंट्स जो है SS1 equal to t square से दिया जाता है, जहां पर S1 की वैल्यू ये है और t की value, t is the equation of the tangent. Okay, लेकिन अगर हम पेयर ऑफ टेंजेंट्स की बात करें तो SS1 equal to t square से दिया जाता है, यहाँ पर भी हम इसे ही इस्तेमाल करेंगे। तो SS1 equal to t square, तो मेरे सामने है ये x square plus y square plus z square minus 11 और S1 का मतलब ये है कि आपने x y z को रिप्लेस कर दिया है 2 4 1 से। So this is 4 plus 16 plus 1 minus 11, correct, equal to 2x plus 4y plus z minus 11 square, correct. So this is 16 4 20 1 21, 21 में से क्या रह गया 10, so it is 10 x square plus y square plus z square minus 11 equal to 2x plus 4y plus z minus 11 whole square. लेकिन अब ये जो कोनिकॉइड है ये वाला इस Plane से कटता है, तो Plane से कटता है इसका मतलब z component इसका जीरो हो जाएगा। तो ये हो गया 10 x square plus y square plus 0, लिखने रहा हूँ, minus 11 equal to 2x plus 4y minus 11 whole square. The point is clear. और अब इसको हमें सॉल्व करना पड़ेगा और हमको ये दिखाना पड़ेगा, ये बताने के लिए कि ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है, हमको ये बताना पड़ेगा कि x square और y square का जो कोफिशिएंट्स हैं उनका सम जीरो है। तो ये यहाँ से देखने से लग रहा है, देखने से ऐसे लग रहा है, मतलब यहाँ पर ऑब्वियसली 4x square हो गया तो 10 माइनस 4 is 6, ये 16 हो गया, 16 माइनस 10 is 6, तो 6 माइनस 6 is equal to 0। तो सॉल्व कर लेते हैं। So this is 10x square plus 10y square minus 110 equal to 4x square plus 16y square minus 121 plus so on so on, जिसको लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि अब बाकी के टर्म्स जो हैं वो x square और y square में नहीं है। So this is 6x square minus minus 6y square and this is plus 11 plus so on so on, लिखने की जरूरत नहीं है। तो obviously the coefficient, sum of the coefficients is equal, coefficients of x square and y square बराबर 0, hence proved. Simple. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ओके, तो this is question 3B from CivilServices 2019, 15 marks का क्वेश्चन है। Prove that in general three normals can be drawn from a given point to the paraboloid this this this, and if the point lies on the surface then two of the three normals coincide. Okay, अब बहुत सिंपल सी बात यह है कि अगर हम एक टेंजेंट Plane की बात करें, किसी पॉइंट x1 y1 z1 कोई पॉइंट है कोनिकॉइड में, इस कोनिकॉइड में, तो इसकी जो टेंजेंट Plane है उसकी इक्वेशन होती है axs1 plus byy1 plus czz1 equal to 1। ये हम शुरुआती AnalyticalGeometry के जो क्वेश्चन थे उसमें भी देख चुके हैं, और इसको हम टी से रिप्रेजेंट करते हैं, करेक्ट। अब obviously this is a plane, तो इस Plane के नॉर्मल्स के जो dr हैं वो हैं ax1, by1, cz1। इसलिए इस पॉइंट पर अगर हम नॉर्मल की बात करेंगे इस पॉइंट पर, तो नॉर्मल की जो इक्वेशन है वो x minus x1 upon ax1 बराबर y minus y1 upon by1 बराबर z minus z1 upon cz1 होगी, इसमें कोई डाउट नहीं, ठीक। अब इसलिए हमको ये जो पैराबोलाइड दिया गया है, अब अगर हम इसके नॉर्मल की बात करें किसी पॉइंट x1 y1 z1 पर, तो ये होगी x minus x1 upon x1, obviously because a is equal to 1. Similarly b is equal to 1, so this is y minus y1 upon y1 and z minus z1 upon minus a। उसका बड़ा सिंपल सा कारण ये है कि इसको हम इस तरह से लिखेंगे, इस तरह से, और जब ये 2az लिखा होगा तो वर्चुअली ये लिखा हुआ है माइनस में a z plus z1। Point is clear, इसलिए माइनस a लिखा गया। ओके, तो ये हमारा नॉर्मल की इक्वेशन है। ओके, तो हमने इस इक्वेशन को किसी d के बराबर किया। ओके, अब फॉर एग्जाम्पल हमारे सामने ये पैराबोलाइड है, ठीक है, और ये हमारा टेंजेंट Plane है जो पॉइंट x1 y1 z1 पर है, करेक्ट। और ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल फॉर एग्जाम्पल यहां से गिराया जाता है। इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं F G H, correct. तो हमको ये प्रूव करना है कि इस पॉइंट से तीन नॉर्मल गिराए जा सकते हैं इन जनरल, ये हमको प्रूव करना है। अब चूंकि ये जो पॉइंट है FGH ये इस नॉर्मल पर है और नॉर्मल की इक्वेशन ये है, इसलिए ये पॉइंट इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, तो इसलिए मैंने इसको FGH को XYZ की जगह रिप्लेस कर दिया। और अब मेरे को मिला या इस इक्वेशन से f minus x1 equal to dx1 means d plus 1 into x1 equal to f means x1 equal to f upon d plus 1, correct? And g minus y1 equal to dy1 means y1 equal to g upon d plus 1. And finally h minus z1 equal to minus ad means z1 equal to h plus ad. Simple. अब ये जो x1 y1 z1 point है, ऑब्वियसली ये पैराबोलाइड पर है, इसलिए पैराबोलाइड की इक्वेशन को अर्थात इसको सेटिस्फाई करेंगे। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ f upon d plus 1 whole square plus g upon d plus 1 whole square equal to 2a h plus ad, correct? Means f square plus g square equal to 2a h plus ad into d plus 1 whole square. अब ये ऑब्वियसली it's cubic equation है ना, और ये d में है, ये जो क्यूबिक इक्वेशन है d में है, और ये हमको d की तीन वैल्यू देगी। तो जैसे ही हमको d की तीन वैल्यू मिलती है, ऑब्वियसली हमको यहां से तीन पॉइंट मिल जाते हैं, मतलब x1 y1 z1 की हमको तीन वैल्यू मिल जाती है। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि हमको एक पॉइंट ये मिल जाता है, ये ओके, दूसरा पॉइंट मिल जाता है हमको फॉर एग्जांपल ये, और तीसरा पॉइंट हमको पैराबोलाइड पर मिल जाता है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, करेक्ट। तो इस पॉइंट से FGH point से, एक पॉइंट से हम तीन नॉर्मल्स गिरा सकते हैं पैराबोलाइड पर इन जनरल। तो एक चीज तो ये प्रूव हो गई, ठीक है ना। But if the point lies on the surface, अगर इस सरफेस पे पॉइंट लाई करता है, कौन सा point, FGH, then two of the three normals coincide. ये हमको प्रूव करना है। चलिए, तो इसमें इसको मैंने ये मैंने कॉपी कर लिया है और इसको मैंने इस तरह से लिख लिया where obviously it is a function in D, ठीक। तो मैंने इसको ये एक फंक्शन क्रिएट कर लिया और मैंने इसको इस तरह से लिख लिया, सिंपल। अब चूंकि इसमें two of the three normals coincide, तो जो d की जो तीन वैल्यू आएंगी, यानी कि d1, d2 और d3, तीन वैल्यू आएंगी। तो अगर तीन में से दो नॉर्मल्स को कोइंसाइड करना है तो इसमें दो वैल्यू d की बराबर होनी चाहिए। तो ये तभी संभव है जब QD तो जीरो हो गई, लेकिन इसका जो फर्स्ट डेरिवेटिव है वो भी जीरो के बराबर हो। तो जब ये होगा तो टू रूट्स are equal, ठीक। तो इसका डेरिवेटिव वर्कआउट करते हैं। तो इसका डेरिवेटिव हुआ ओके ओके, और बाकी इसका डेरिवेटिव हुआ जीरो, ठीक। So this is Simple. Now d plus 1 cannot be equal to 0. Why? Because d plus 1 हमारे पास यहाँ डिनोमिनेटर में है, ये x1 y1 में, ठीक है ना। So obviously d plus 1 cannot be 0, cannot be equal to 0. इसका मतलब ये है कि this is 0, simple. और इसका मतलब है it is equal to 0, correct. Okay, तो ये AD plus A plus 2h plus 2ad, ये इसको मैंने यहाँ टाइप कर दिया है और ये इसमें मॉडिफाई होता है 3ad plus a plus 2h equal to 0 और d की हमको ये वैल्यू मिल जाती है। ओके, अब d की इस वैल्यू को जो हमारे पास ये जो रिलेशन आया था, ये रिलेशन यहाँ लिखा हुआ है, तो इस रिलेशन में या इक्वेशन में हम d की वैल्यू प्लेस करेंगे, ठीक है। तो मैंने इसको टाइप कर रखा है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मुझे लिखना पड़ रहा था कैलकुलेशन में। So this is 2a h as such a as such, और d की जगह मैंने ये प्लेस कर दिया। अब once again this is d plus 1, तो this is 1 plus और d की वैल्यू मैंने ये प्लेस कर दी एंड this is square और बाकी माइनस में f square plus g square equal to 0, very simple, ठीक है। अब मैंने इसका एलसीएम लेके 3a इधर ले लिया, so it is 3ah plus a into this much into this much, तो इसमें कोई इशू नहीं है। यहाँ 3a का स्क्वायर 9a square हुआ, तो ये 9a square यहाँ आ गया नीचे इस जगह, और 3a यहाँ से आ गया, तो 9 3 या 27, 27a cube ये हो गया और 3a यहाँ मल्टीप्लाई हुआ, so it is 3a plus and minus में a plus 2h as such square minus f square plus g square. मेरे ख्याल से यहाँ तक कोई इशू नहीं है, ठीक है। ओके, अब ये लाइन मैंने पिछली स्लाइड से ली है और ऑब्वियसली यहाँ से भी a common निकलेगा इस जगह से, तो this is 2a square और नीचे a cube है, तो a square से a cube a times कटा, तो 2 upon 27a। Now this is 3h plus, चूंकि a निकल गया common, so this is minus into a plus 2h and this is 3a plus minus में a plus 2h and this complete bracket is whole squared minus f square plus g square. तो वेरी सिंपल, 27a से मैंने गुणा कर दिया यहाँ, ओके, और 27a को खत्म कर दिया, 27a को। So this is 2 and 3h So 3h as such, this is minus a minus 2h, okay, और ये 3a minus a, this is 2a and minus 2h whole square, ये simple, and this is 3h minus 2h is h, h minus a, a, और यहाँ से दो कॉमन निकाला मैंने तो दो का स्क्वायर हुआ 4 और 4 दूनी 8, तो ये 8 बन गया। It is h minus a, it is a minus h square minus 27a, same, okay, simple. अच्छा, एक लाइन यहाँ रह गई है लिखने के लिए, तो मैं इसको लिख देता हूँ। So this is 8, h minus a को मैं लिख सकता हूँ माइनस में a minus h, and this is a minus h whole square minus 27a f square plus g square equal to 0, and this is 27a f square plus g square plus 8 into a minus h cube। और इसको अब जनरलाइज कर देते हैं। जनरलाइज करने में जो कोऑर्डिनेट्स हैं f g h, तो f shall be replaced by x, g shall be replaced by y and h shall be replaced by z, and obviously then this is 27a into x square plus y square plus 8a minus z cube. Okay, so ultimately this has been proved, correct? Now let us see the next question. Okay, so now let us see this question from CivilServices 2019, and this is question number 4B, 15 marks का क्वेश्चन है। थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन है, लेकिन मैं इसमें आपको कुछ बेसिक्स बताने जा रहा हूं। तो क्वेश्चन के दो पार्ट हैं। Find the length of the normal chord through a point P of the ellipsoid, number 1 and number 2, and prove that if it is equal to 4pg3, where G3 is the point where the normal chord through P meets the XY plane, then P lies on this cone. Okay, तो इसमें कुछ बेसिक्स की बात करेंगे और बेसिक्स मैंने आपको कुछ पिक्टोरियली भी और लिखकर भी मैं इसमें आपको समझा रहा हूँ कि फॉर एग्जाम्पल, अच्छा इसको आपको थोड़ा सा 2D geometry से समझना पड़ेगा क्योंकि 3D geometry को ड्रॉ करना पेपर पे कंपैरेटिवली संभव नहीं है, है ना। तो ये हमारा टेंजेंट Plane है। जो आप टेंजेंट लाइन देख रहे हैं इस इलिप्स पर, इस इलिप्स को आप Ellipsoid समझ लें, और ये जो लाइन आप देख रहे हैं टेंजेंशियल लाइन या टेंजेंट लाइन, इसको आप टेंजेंट Plane समझ लें। तो ऑब्वियसली इस पॉइंट x1 y1 z1 पर इस Ellipsoid पर जो Ellipsoid है x square upon a square plus y square upon b square plus z square upon c square equal to 1, तो इसकी जो टेंजेंट है इस पॉइंट पर that shall be given by x x1 upon a square plus y y1 upon b square plus z z1 upon c square equal to 1। आपको ध्यान होगा इसको हम t से भी लिखते हैं, okay, and hence the equation. तो ऑब्वियसली अगर मैं इस नॉर्मल की बात करूं इस पॉइंट पर, तो इस नॉर्मल की इक्वेशन होगी x minus x1 upon x1 upon a square, क्योंकि ये इस Plane के Plane के नॉर्मल के dr हैं, तो ऑब्वियसली इस नॉर्मल की, चूंकि ये नॉर्मल जो है ऑब्वियसली इस Plane के परपेंडिकुलर है, so this is x minus x1 upon x1 upon a square बराबर y minus y1 upon y1 upon b square बराबर z minus z1 upon z1 upon c square. Very simple. Okay, तो यहां तक तो कोई इशू नहीं है, ठीक। अब इसमें जो अगली चीज जो समझाने की है, जो इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि अब अगर हम बात करें इस, ये हमारा टेंजेंशियल Plane है जिसको मैं यहाँ टेंजेंट लाइन से दिखा रहा हूँ EF को, और ये हमारा सेंटर है Ellipsoid का, हमारे Plane के केस में इलिप्स का, और यहां से मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूं, किस पर, टेंजेंट या टेंजेंशियल Plane पर। ओके, तो ऑब्वियसली इसकी जो डिस्टेंस है, यानी डिस्टेंस d बराबर OH, तो ये जो डिस्टेंस है, this distance is equal to this thing, distance formula से, तो I mean this point is very clear. So from here obviously d square is this much and 1 upon d square is this much. Okay, ये आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए क्योंकि मैं इसका आगे इसको अप्लाई करने जा रहा हूं। ओके, ये हम देख चुके हैं कि this is normal to the ellipsoid at the point x1 y1 z1, और इस लाइन के जो drs होंगे, अब इस लाइन के यानी कि नॉर्मल लाइन के जो drs होंगे वो ऑब्वियसली ये होंगे, ठीक, लेकिन एक्चुअल dc होंगे x1 upon a square into d, where d was equal to, obviously मैं लिख देता हूं, हालांकि पिछली स्लाइड पे आप देख चुके हैं, d shall be equal to 1 upon square root of x1 upon a square square plus obviously y1 upon b square square plus z1 upon c square e square, लेकिन इसको ऑब्वियसली हम जानते हैं this is equal to d। So actual dc है इस नॉर्मल के d x1 upon a square, d y1 upon b square, d z1 upon c square, जहां पर d की वैल्यू ये है। तो इसलिए इस अगर नॉर्मल को, इस पॉइंट पर अगर हम नॉर्मल को एक्चुअल dc की टर्म्स में लिखें तो ऑब्वियसली ये बनेगी नॉर्मल की इक्वेशन, ठीक है ना, क्योंकि ये हमने अभी dc direction cosines देख ली है नॉर्मल के। क्लियर। अब आपको जो इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है कि अगर किसी स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन अगर सिमेट्रिकल फॉर्म में दी जाए, यानी कि उस फॉर्म में जिसमें आप एक्चुअल डीसीज देते हैं, एक्चुअल डायरेक्शन कोसाइंस देते हैं, मैंने लिख भी दिया है, और आप इसको r के बराबर रखते हैं, then r represents actual distance between these two points. इसको मैं आपको समझा देता हूं कैसे। ये लाइन है, this is general point x and this is sorry x y z and this is specific point x y1 z1। Okay, इनके बीच की डिस्टेंस है r।
करेक्ट। तो अगर मैं इसको इस तरह से लिखता हूं जो ये लिखा हुआ है, x1 upon x minus x1 upon l बराबर y minus y1 upon m बराबर z minus z1 upon n, यानी कि DC की फॉर्म में, सिमेट्रिकल फॉर्म में, and place it equal to r, then r represents the distance between the point xyz and x1 y1 z1. This point is clear, लेकिन क्यों, मैं इसको प्रूव कर देता हूं। देखिए, इन दोनों पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस हुई, यानी कि r is equal to under root x minus x1 whole square plus y minus y1 whole square plus z minus z1 whole square, but x minus x1 is equal to lr, so it is l square r square plus m square r square plus n square r square. Okay, और r square का स्क्वायर रूट बाहर आ गया r, and this is l square plus m square plus n square, लेकिन ये चूंकि एक्चुअल डीसीज है इसलिए l square plus m square plus n square equal to 1, so this is equal to r. Simple. तो ये आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए इस तरह के क्वेश्चन में जहां पर डिस्टेंस निकलवाई गई हो। अब you must use equation of the normal in the actual DC form when you have to work out the problems relating to distances measured from the point x1 y1 z1 along the normal at the point. चूंकि क्वेश्चन में इसका रिक्वायरमेंट था, हम क्वेश्चन को अगर देखें तो क्वेश्चन देखिए, find the length of the normal chord through the point, यानी कि हमको PG की डिस्टेंस निकालनी है। क्लियर, हमको PG की डिस्टेंस निकालनी है, इसलिए हमको जो नॉर्मल है उसे हमको DC form में या सिमेट्रिकल फॉर्म में लेना पड़ेगा। तो चलिए अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करना प्रारंभ करते हैं। तो any point on this normal, ये जो नॉर्मल है ऑब्वियसली मैंने ये DC form में लिखा है या सिमेट्रिकल फॉर्म में लिखा है, तो इस पॉइंट पर यानी कि ये वाला जो पॉइंट है ऑब्वियसली x1 y1 z1 है, तो इस पॉइंट पर इस नॉर्मल की इक्वेशन होगी ये, सिंपल। और मैं इसको r के बराबर करता हूं तो इस नॉर्मल पर कोई भी पॉइंट होगा x1 plus r d x1 obviously upon a square, तो ये इधर मल्टीप्लाई हुआ और माइनस x1 transpose हुआ। सिमिलरली y coordinate होगा y1 plus r d y1 upon b square और z coordinate होगा z1 plus r d z1 upon c square. Okay, यानी कि ये कोई भी पॉइंट होगा, एनी पॉइंट। तो हमने ये माना कि r जो है वो लेंथ ऑफ नॉर्मल कॉर्ड है, इसका मतलब ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट ये यहां लाई करना चाहिए जी पर, जी वाला पॉइंट जो है वो ऑब्वियसली ये पॉइंट होगा। अब अगर ये पॉइंट जी होगा, चूंकि आर को हमने डिस्टेंस ऑफ नॉर्मल कॉर्ड मान लिया है, इसलिए hence this point shall lie on the ellipsoid, ये है, ठीक। तो इसलिए ये Ellipsoid को सेटिस्फाई करेगा और Ellipsoid की इक्वेशन को में हम इसको प्लेस करेंगे।
तो चूंकि हमारा जो Ellipsoid है वो ये है, इसलिए हमने जो पॉइंट्स बनाया है उसको हमने इस Ellipsoid में प्लेस किया तो हमको वैल्यू मिली है। ओके, अब इसको सॉल्व करते हैं। So this is okay plus 1 upon b square y1 square plus 2y1 square r d upon b square r square d square y1 square upon b raised to power 4 1 upon c square plus में, and it is z1 square plus 2z1 square r d upon c square plus, एक सिमेट्री है, आपने अगर पहला वाला बना लिया तो बाकी, मतलब ये पहला टर्म तो बाकी दो टर्म तो बनी जाएंगे। Okay, so this is equal to, इसे अगले पेज पे ले लेते हैं, तो इसको मैंने यहाँ अगले पेज पे ले लिया है, and this is x1 square upon a square plus y1 square upon b square plus z1 square upon c square. ये तो यहाँ से आया, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से। ओके, इस बार हम सेकंड टर्म निकालेंगे, plus 2 dr x1 square upon a raised to power 4 plus y1 square upon b raised to power 4 plus c1 square upon plus z1 square on c raised to power 4, and finally this is d square r square x1 square upon a raised to power 6 plus y1 square upon b raised to power 6 plus z1 square upon c raised to power 6, and this whole expression is obviously equal to 1। ये यहाँ लिखना छूट गया है, it is 1, और पिछले पेज पे भी देख लेते हैं, sorry, so it is equal to 1 यहाँ से, ठीक है। अब इसको फाइनली, अच्छा this is, चूंकि ये ऑब्वियसली ये हमारा Ellipsoid है और point x1 y1 z1 ellipsoid पर है, so this will be equal to 1, so virtually this is 1 plus 2dr, और ये जो ये वाला जो ब्रैकेट है, ये वाला वाला, ये obviously it is equal to 1 upon 1 upon d square. Okay, यहां से ये, so 1 upon d square is equal to x1 square upon a raised to power 4 plus y1 square upon b raised to power 4 plus z1 square upon c raised to power 4, correct? So this is 1 upon d square plus d square r square, और इसको शॉर्ट में मैं sigma x1 square upon a raised to power 6 लिख देता हूँ, and it is equal to 1. Okay, 1 cancels out 1, so this is dr common आया, और 2 upon d square plus dr, और इसको मैं ऐसे ही लिख दे रहा हूँ भी 0, एक से एक कैंसिल हो गया ना। ओके, अब obviously dr can not be 0 because d can not be 0, क्योंकि d है 1 upon square root of this thing, इस ब्रैकेट में, इस वाले ब्रैकेट में जो एक्सप्रेशन है, ठीक है। So this can not be 0. Similarly r distance है तो it can not be 0, so this expression is equal to 0. Okay, means okay, okay, अब यहां से हम r workout कर लेंगे। ओके, तो इसको अगले पेज पे ले लेते हैं। So from here we have r equal to z1 square upon c raised to power 6, this is the distance. Okay, तो ये जो है ये लेंथ ऑफ नॉर्मल कॉर्ड हमको मिल गई, जहां पर d बराबर 1 upon square root of Okay, चलिए, so this is the answer. अब इसका सेकंड पार्ट करते हैं। तो इसके क्वेश्चन के नेक्स्ट पार्ट में ये वाला पार्ट हम करने जा रहे हैं। तो ऑब्वियसली इसमें जो क्वेश्चन है, prove that if it is equal to 4pg3, and obviously हम यहाँ पर रेफरेंस ले रहे हैं नॉर्मल कॉर्ड का। सो नॉर्मल कॉर्ड, अगर नॉर्मल कॉर्ड 4pg3 के बराबर है, where G3 is the point where the normal chord through P, obviously P is the point x1, y1, z1, through P meets the xy plane, then P lies on this cone. अब इसको थोड़ा समझ लेते हैं कि हमने जो नॉर्मल कॉर्ड की लाइन बनाई थी उसमें लाइन पर जो हमने जनरल पॉइंट्स निकाले थे लाइन को r के बराबर करके, आपको ध्यान होगा मैं वही स्लाइड फिर से ला रहा हूं। तो ये हमने इस लाइन पर जनरल पॉइंट्स निकाले थे। जो हमारी ये लाइन ऑफ नॉर्मल कॉर्ड है जो XY plane को काटती है, इसलिए z coordinate 0 होगा। This point is clear. तो ये वाला जो कोऑर्डिनेट है इसको मैं 0 कर दूंगा। Okay, so this is 0, और यहां से मेरे पास r is equal to minus z1 c square upon d z1. Okay, means r is equal to minus c square upon d. Okay, अब इस कंडीशन पे आते हैं। ओके, तो इसको मैंने टाइप कर दिया है। So this is normal chord, अभी जो हम लोगों ने वर्कआउट की है, it is equal to 4 pg3, but pg3 is minus c square upon d, so this is this much. Okay, अब बहुत सिंपल कैलकुलेशन है और वो भी मैंने टाइप कर दी है। D यहाँ ट्रांसपोज होता है और -2 से minus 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 cancels out each other and 2 2 4, very simple. और इस तरह से we have this relation. ठीक, अब 1 अपॉन डी स्क्वायर की वैल्यू हमको मालूम है and 1 upon d square is equal to x1 square upon a raise to power 4 plus y1 square upon b raise to power 4 z1 square upon c raise to power 4। Simple. तो इसको मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, a square x1 square upon a raise to power 6 plus b square y1 square upon b raise to power 6 and ये एज सच। ओके, ओके, और अब इसका लोकस निकाल लेते हैं, क्योंकि ये जो पॉइंट P जो cone पर है, हमें इसका सॉरी जो पॉइंट P Ellipsoid पर है इसका लोकस निकालना है इस कंडीशन में, तो खत्म क्वेश्चन। ओके ओके, आज की हमारी इस क्लास का ये आखिरी क्वेश्चन था। तो thank you very much dear students for watching this class, और मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में।